इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, रक्त में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली कणिकाएं हैं। मीन्स ब्लड में मैक्सिमम, मैक्सिमम क्वांटिटी में कौन सी सेल्स पाई जाती हैं? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन वन एरिथ्रोसाइट्स, जिसे हम आरबीसी रेड ब्लड सेल भी कहते हैं। ये क्वेश्चन घुमा के पूछा है, आरबीसी को ही एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। ब्लड के बारे में आप और डिटेल जान लीजिए थोड़ा। ब्लड, ब्लड का पीएच वैल्यू 7.4 होता है, ये क्षारीय होता है, मीन स्लाइटली एल्कलाइन। ब्लड चार एलिमेंट से मिलके बना होता है। पहला क्या है? आरबीसी रेड ब्लड सेल, दूसरा है डब्ल्यूबीसी वाइट ब्लड सेल, तीसरा है प्लाज्मा और चौथा है प्लेटलेट्स। ठीक है फ्रेंड, प्लेटलेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईवीएफ ईटी में टी का मतलब क्या है? आईवीएफ ईटी ह्यूमन में रिप्रोडक्शन से, रिप्रोडक्शन से रिलेटेड है। आईवीएफ ईटी का फुल फॉर्म होता है in vitro, in vitro fertilization, fertilization and embryo, embryo transfer. ठीक है फ्रेंड, तो लास्ट में टी है उसका मतलब होता है ट्रांसफर, तो ऑप्शन टू आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तत्व की परमाणु संख्या ग्यारह है? तो इसका आंसर हमारा ऑप्शन ए सोडियम की। सोडियम की परमाणु संख्या ग्यारह और परमाणु भार तेईस होता है। फिर उसके बाद है सिलिकॉन, सिलिकॉन की परमाणु संख्या चौदह और परमाणु भार अट्ठाईस। फिर उसके बाद है जर्मेनियम, जर्मेनियम की परमाणु संख्या बत्तीस और परमाणु भार तिहत्तर होता है। फिर लास्ट में है कार्बन, कार्बन की परमाणु संख्या छः और परमाणु भार बारह। ठीक है फ्रेंड, ये तीनों भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैल्वनीकरण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग इस्पात पर सुरक्षा आवरण बनाने के लिए किया जाता है? गैल्वनाइजेशन प्रोसेस में स्टील इस्पात के ऊपर हम जिंक की या जस्ते की एक लेयर चढ़ाते हैं, जिसकी वजह से स्टील पर बहुत ज़्यादा समय के लिए जंग या रस्टिंग नहीं लगती। ठीक है फ्रेंड, जिसकी वजह से स्टील की लाइफ भी बढ़ जाती है। जिंक को पीरियोडिक टेबल में संक्रमण, संक्रमण धातु में रखा गया है। जिंक का एटॉमिक नंबर तीस होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असंगत रूप से मेल खाता है? मीन्स कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? तो उसका आंसर है ऑप्शन टू, पंद्रह सौ छप्पन हल्दी घाटी का युद्ध। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छप्पन में नहीं हुआ था, हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था। किसके बीच? महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में। पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत का पानीपत का दूसरा युद्ध, द्वितीय युद्ध हुआ था। पानीपत कहाँ है? हरियाणा में। बाकी ऑप्शन ए सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ था, ये सही है। ऑप्शन थ्री सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था, ये भी सही है। और ऑप्शन फोर पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा का युद्ध हुआ था। ठीक है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्रिय गैसें क्या होती हैं? अक्रिय गैसें या इनर्ट गैसेस को हम नोबल गैसेस भी बोलते हैं, क्योंकि ये गैसेस किसी भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते, मीन्स कोई भी रिएक्शन नहीं करती हैं। अक्रिय गैसें हमेशा एक परमाणु मोनोएटॉमिक होती हैं, जैसे कि हीलियम, आर्गन, नियॉन, क्रिप्टॉन। अब अगर हम बात करें द्विपरमाणुक या डायटोमिक में, डायटोमिक में दो एटम होते हैं, जैसे कि ऑक्सीजन के दो एटम O2, नाइट्रोजन के दो एटम N2 और क्लोरीन के दो एटम। फिर उसके बाद है त्रिपरमाणुक या ट्राईएटॉमिक। ट्राईएटॉमिक में कितने एटम होते हैं? तीन, जैसे कि H2O, यहाँ पे हाइड्रोजन के दो और ऑक्सीजन का एक मिलके तीन, CO2, कार्बन का एक और ऑक्सीजन के दो एटम। फिर उसके बाद है बहुपरमाणुक या मल्टी एटॉमिक। इसमें क्या होता है कि दो से ज़्यादा एटम होते हैं, जैसे कि H2SO4, यहाँ पे हाइड्रोजन का दो एटम, सल्फर का एक और ऑक्सीजन का फोर। तो यहाँ पे कितने एटम हो गए हमारे? यहाँ पे सात एटम हो गए, मीन्स मल्टी एटॉमिक। और इस क्वेश्चन का हमारा क्या आंसर है कि अक्रिय गैसेस क्या होती हैं? एक परमाणु या मोनो एटॉमिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर प्रौद्योगिकी क्षेत्र की विशालकाय कंपनी इंटेल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन फोर कैलिफोर्निया में। कैलिफोर्निया में कहाँ? Silicon Valley, Santa Santa Clara में। इंटेल दुनिया की सबसे बड़ी माइक्रो प्रोसेसर माइक्रो प्रोसेसर बनाने वाली कंपनी है। इंटेल ने ही दुनिया का सबसे पहला माइक्रो प्रोसेसर भी बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्रों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? मीन्स किस वर्ष में किस स्थान पे कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था? तो ऑप्शन टू हमारा सही है, उन्नीस सौ सात में सूरत में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता रास बिहारी घोष जी ने किया था। ऑप्शन ए है हरिपुर। हरिपुर में कांग्रेस का अधिवेशन उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस जी ने किया था। मद्रास का कांग्रेस का अधिवेशन उन्नीस सौ 1927 में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता एम ए अंसारी जी ने किया था। उसके बाद है मुंबई का, जो पहले बॉम्बे था, उसका अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में नहीं, इसका अधिवेशन उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने किया था। ठीक है फ्रेंड, तो ये भी स, ये सभी आप अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा की पहली बैठक कहाँ आयोजित की गई थी? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन फोर दिल्ली में। नौ दिसंबर नौ दिसंबर 1946 में संविधान की पहली बैठक दिल्ली स्थित काउंसिलिंग चैम्बर के पुस्तकालय में हुई थी। इस बैठक में मुस्लिम लीग ने मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की मांग की और संविधान सभा का बहिष्कार किया। संविधान सभा में कुल 12 अधिवेशन हुए अधिवेशन हुए और संविधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी 24 जनवरी 1950 में हुई और 26 जनवरी 1950 में संविधान लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की मुद्राओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही ढंग से मेल खाता है, मीन्स कौन सा सही तरह मैच किया गया है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन थर्ड म्यांमार। म्यांमार की करेंसी क्यात होती है, रूबल करेंसी रूस की होती है। चाइना की करेंसी क्या है? चाइना की करेंसी है युआन, युआन। भूटान करेंसी क्या है? पेसो नहीं होती, भूटानी करेंसी भूटानी नगोलटम, नगोलटम। और भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है? तीरंदाजी, तीरंदाजी, इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी महिला वैज्ञानिक उस तत्व से संबंध है जिसकी परमाणु संख्या 109 है? तो 109 एटॉमिक नंबर किस एलिमेंट का है? माइटनेरियम, माइटनेरियम, जो कि एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। इस एलिमेंट की खोज स्वीडन की रहने वाली एक भौतिक वैज्ञानिक ने किया था, जिनका नाम लीज मीटनर था। इन्हीं के नाम पे इस एलिमेंट का नाम माइटनेरियम पड़ा। तो हमारा आंसर हो जाएगा option two, Lise Meitner. Next question है, भारत के पर्यटक स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असंगत रूप से मेल खाता, मीन्स कौन सा सही से मैच नहीं है? तो उसका आंसर है हमारा ऑप्शन फोर बद्रीनाथ। बद्रीनाथ हिमाचल प्रदेश में नहीं है, बद्रीनाथ उत्तराखंड में है। बाकी कोडाई कनाल तमिलनाडु में है, पन्हाला महाराष्ट्र में है और माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटुला दर्रा हिमालय की किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन वन जास्कर पर्वत श्रेणी। जास्कर पर्वत श्रेणी हिमालय के पीछे स्थित है, जो कि हिमालय के पश्चिमी भाग में है। ठीक है फ्रेंड, जास्कर पर्वत श्रेणी को हम ट्रांस हिमालय भी कहते हैं, ट्रांस हिमालय। जास्कर पर्वत श्रेणी जम्मू कश्मीर, लद्दाख और हिमाचल प्रदेश तक फैला हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार में पाया जाने वाला लार एमाइलेज किसको पचाकर माल्टोज डाइसेकेराइड में परिवर्तित कर देता है? भोजन का पाचन हमारे मुंह से ही शुरू हो जाता है, जिसमें हमारी लार में एक एलिमेंट उपस्थित रहता है जिसे हम एमाइलेज कहते हैं। एमाइलेज स्टार्च को स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करता है। ठीक है फ्रेंड, तो हमारा आंसर हो जाएगा श्वेत सार स्टार्च को, ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या वेदांग नहीं है? तो सबसे पहले आप ये जानिए कि वेदांग होता क्या है। वेदांग हिंदू हिंदू धर्म ग्रंथ होती है। शास्त्रों में छह वेदांग के बारे में बताया गया है। पहला है शिक्षा, दूसरा है छंद, तीसरा है कल्प कल्प, चौथा है व्याकरण, पांचवा है ज्योतिष और छठवां है निरुक्त, निरुक्त। ठीक है फ्रेंड, तो ऑप्शन वन, ऑप्शन टू और ऑप्शन फोर ये वेदांग है, बाकी मुंडक एक वेदांग नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड मुंडक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मत्स्य महाविद्यालय एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? Means fisheries university and research institute कहाँ लोकेटेड है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन वन तूतुकुड़ी। ये कहाँ पे है? ये तमिलनाडु में स्थित है, जिसे आप मैप में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय दंड संहिता इंडियन पीनल कोड, जिसे हम आईपीसी भी कहते हैं, का मसौदा तैयार किया था जो बाद में भारतीय आपराधिक संहिता का आधार बना? तो इसका आंसर हमारा ऑप्शन फोर थॉमस बैबिंगटन मैकॉले ने। मैकॉले ने 1860 में इसे आईपीसी को भारत में लागू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मानव शरीर का कौन सा अंग यूरिया का उत्पादन करता है? तो इसका आंसर है हमारा ऑप्शन फोर यकृत लीवर। लीवर हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि ग्लैंड होती है। लीवर प्रोटीन का जो वेस्टेज होता है यूरिया, उसका उत्पादन लीवर करता है। ठीक है फ्रेंड, और लीवर हमारे शरीर में शुगर शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है, इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिडनाइट चिल्ड्रन नामक उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन टू सलमान रुश्दी द्वारा। सलमान रुश्दी ने 1981 में मिडनाइट चिल्ड्रन नामक नोवेल लिखा था, जिसके लिए उन्हें बुकर प्राइज भी बुकर प्राइज भी मिला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई की गणना करने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति कौन थे? तो उसका आंसर है हमारा ऑप्शन थ्री, राधानाथ सिकंदर। राधानाथ सिकंदर एक महान गणितज्ञ थे जिनका जन्म 1813 में कलकत्ता में हुआ था। राधानाथ सिकंदर जी ने अठारह सौ बावन में माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई की गणना की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राजवंश ने खजुराहो मंदिर का निर्माण करवाया था? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन टू, चंदेल राजवंश ने। चंदेल राजवंश ने 950 से 1050 ईस्वी के बीच में मध्य प्रदेश के छतरपुर, छतरपुर जिले में खजुराहो मंदिर का निर्माण करवाया था। खजुराहो मंदिर में पचासी मंदिर बनाए गए हैं जिनमें हिंदू धर्म के मंदिर हैं और जैन धर्म के मंदिर हैं। खजुराहो मंदिर को यूनेस्को ने, यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा भी दिया है, इसे भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? मीन्स फंडामेंटल राइट संविधान के किस आर्टिकल में बताया गया है? तो आर्टिकल 12 से 35, ऑप्शन 4। संविधान के भाग 3 में आर्टिकल 12 से 35 के बीच में मौलिक अधिकारों फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताया गया है। संविधान के भाग 1 में संघ और उसके क्षेत्र के बारे में बताया गया है जो कि आर्टिकल 1 से 4 के बीच में है। भाग 2 में नागरिकता के बारे में बताया गया है जो कि आर्टिकल 5 से 11 के बीच में है। फिर भाग 3 में मौलिक अधिकार, फिर भाग 4 में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में बताया गया है जो कि आर्टिकल 36 से 51 के बीच में है। फिर भाग चार ए में, भाग चार ए में हमें मूल कर्तव्यों मीन्स फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में बताया गया है जो कि आर्टिकल इक्यावन ए में है। ठीक है फ्रेंड, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा कि फंडामेंटल ड्यूटीज संविधान के किस पार्ट और किस आर्टिकल में है। तो पार्ट फोर ए मतलब भाग चार ए और आर्टिकल इक्यावन ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा ऊंचाई के संदर्भ में सैन्य अड्डा मिलिट्री बेस किस देश में है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन टू भारत में। कहाँ पे है? सियाचिन, सियाचिन ग्लेशियर। ठीक है फ्रेंड, सियाचिन ग्लेशियर कहाँ है? कारकोरम, कारकोरम क्षेत्र में। ठीक है फ्रेंड, जो कि लद्दाख में स्थित है। सियाचिन ग्लेशियर पे जो टेम्परेचर है वो जीरो से माइनस साठ डिग्री तक चला जाता है और इसकी समुद्र तल से ऊंचाई बीस हजार फुट है। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था कि सभी पदार्थ जो परमाणुओं से निर्मित होते हैं वो अविभाज्य मीन्स इंडिविजिबल और अविनाशी निर्माण खंड है मीन्स इनडिस्ट्रक्टिबल। तो उसका आंसर हमारा option four John Dalton. John Dalton का ये statement law of conservation of mass और लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन पे बेस था। ठीक है फ्रेंड, फिर बाद में जब इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोज हुई तो इनका ये स्टेटमेंट गलत साबित हो गया, क्योंकि परमाणु को फर्दर विभाज्य किया जा सकता है किसमें, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय reserve bank, reserve bank of India निम्नलिखित में से किस पर हुए खर्चे वहन नहीं करती? तो इसका आंसर हमारा ऑप्शन फोर, सरकार के कर को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वहन नहीं करती। बाकी तीनों मुद्राओं की छपाई, कर्मचारियों का वेतन और अभिकर्ता बैंक द्वारा सरकारी व्यवसाय को संभालने के लिए उन्हें दिया जाने वाला कमीशन को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया व्यय करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विख्यात टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच किस देश का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो उसका आंसर है हमारा ऑप्शन टू, सर्बिया का। सर्बिया कहाँ है? यूरोप में। यूरोप में। सर्बिया की कैपिटल क्या है? बेलग्रेड। ठीक है फ्रेंड, बेलग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में विश्व का बेसाल्टिक उल्का प्रभाव से बनने वाला विशालतम गड्ढा स्थित है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन टू, महाराष्ट्र में। लोनार झील उसी गड्ढे के ऊपर स्थित है। ठीक है फ्रेंड, जिसे आप फिगर में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसीटोन का रासायनिक सूत्र क्या है? एसीटोन कीटोन ग्रुप का कंपाउंड होता है। इसका रासायनिक सूत्र C S three C O C S three होता है, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगर इसका आई यू पी ए सी नाम हम देखें तो इसमें कार्बन तीन है, एक दो तीन, तीन कार्बन है तो प्रोपेन, क्योंकि कीटोन ग्रुप का है तो इसके लास्ट में नोन लग जाता है। ठीक है फ्रेंड, तो प्रोपेनोन। ठीक है फ्रेंड, एसीटोन का आई यू पी ए सी नाम क्या हो जाएगा? प्रोपेनोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ उनतालीस में करनाल का युद्ध नादिर शाह और निम्नलिखित में से किसके बीच लड़ा गया था? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन ए, मोहम्मद शाह के बीच में। चौबीस जनवरी सत्रह सौ उनतालीस में हरियाणा के करनाल में नादिर शाह और मोहम्मद शाह के बीच युद्ध हुआ। यह युद्ध दुनिया के सबसे छोटे युद्धों में से एक था। मात्र तीन घंटे के युद्ध में नादिर शाह ने मोहम्मद शाह को हरा दिया और दो महीने तक दिल्ली में लूटपाट करता रहा। दिल्ली का सारा खजाना लूटने के बाद वह पुनः अपने देश लौट गया। दिल्ली से वो अपने साथ कोहिनूर हीरा भी ले गया और बाद में कोहिनूर हीरा को वो हरियाणा के राजा को दिया। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पौधा कुछ या अधिकांश रूप से अपना पोषण कीड़ों, मकोड़ों और अन्य संधिपाद जीवों से उनको फंसाकर और उनका उपभोग करके प्राप्त करता है? तो इसका आंसर है हमारा ऑप्शन फोर, कैलिफोर्निया घटपर्णी पौधा, जिसे हम इंग्लिश में कैलिफोर्निया पिचर प्लांट भी कहते हैं, जिसे आप फिगर में भी देख सकते हैं कि कैलिफोर्निया पिचर प्लांट कैसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायत प्रणाली विद्यमान है? तो इसका आंसर हमारा ऑप्शन टू, अरुणाचल प्रदेश में। बाकी तीनों राज्य मेघालय, नागालैंड और मिजोरम में पंचायत प्रणाली नहीं है। ठीक है फ्रेंड, बाकी जितने भी यूनियन टेरिटरीज हैं दिल्ली को छोड़ के, उनमें भी पंचायत प्रणाली विद्यमान है। पंचायत को तिहत्तरवें संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ बानवे में हुआ, उसमें पंचायती सिस्टम को जोड़ा गया। ठीक है फ्रेंड, संविधान के भाग नौ में पंचायत के बारे में बताया गया है। पंचायत का जनक किसे कहा जाता है? पंचायत का जनक हम बलवंत बलवंत राय मेहता। ठीक है फ्रेंड, बलवंत राय मेहता जी को पंचायती सिस्टम का जनक कहा गया है। बलवंत राय मेहता जी गुजरात के दूसरे चीफ मिनिस्टर थे। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडी एनो डोमिनी एडी युग सीई भी कहलाता है। सीई का पूर्ण स्वरूप क्या है? सीई का फुल फॉर्म क्या है? एडी और सीई का जो टाइम था दोनों सेम था, लेकिन जो क्रिश्चियन थे वो एडी को एनो एनो डोमिनी बोलते थे, मीन्स जीसस का जन्म हुआ था। बाकी जो नॉन क्रिश्चियन लोग थे, ज्यूस लोग थे, वो सीई टाइम को मानते थे। सीई और एडी का टाइम सेम था। सीई का फुल फॉर्म क्या था? कॉमन कॉमन एरा। ठीक है फ्रेंड, फिर बाद में क्या आया? बीसीई। बीसीई का फुल फॉर्म क्या था? बिफोर कॉमन एरा, जिसे नॉन क्रिश्चियन लोग मानते थे, और जो क्रिश्चियन लोग थे वो बीसी को क्या मानते थे? बिफोर क्रिस्ट। ठीक है फ्रेंड, तो इस क्वेश्चन का हमारा क्या आंसर होगा? Option four, common era. Next question है, the original Indian constitution had dash parts and 395 articles. जब हमारा संविधान लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 में, तो उस वक्त संविधान में 22 भाग थे और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद मीन्स आर्टिकल। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू, 22। इस वक्त 2020 में संविधान में कुल 400 अनुच्छेद आर्टिकल, 25 पार्ट्स मीन्स 25 भाग और 12 शेड्यूल है। ठीक है फ्रेंड, इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु में नमक सत्याग्रह आंदोलन किसने किया था? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन फोर सी राजा गोपालाचार्य जी ने। अप्रैल अप्रैल 1930 में सी राजा गोपालाचार्य जी की अध्यक्षता में इंडियन नेशनल कांग्रेस के सौ स्वयंसेवकों के साथ इन्होंने तमिलनाडु में नमक सत्याग्रह किया था। इस सत्याग्रह में तिरुचिरापल्ली तिरुचिरापल्ली से तांजौर के छोटे शहर जिसका नाम था वेदर नयम, वहां तक की एक यात्रा की गई थी। इसीलिए नमक सत्याग्रह को हम वेदर नयम मार्च या वेदर नयम सत्याग्रह भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युमथांग घाटी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन वन सिक्किम में। युमथांग घाटी को हम फूलों की घाटी के नाम से भी जानते हैं, फूलों की घाटी। युमथांग घाटी उत्तर सिक्किम में स्थित है और यह सिक्किम की राजधानी गंगटोक से 150 किलोमीटर दूर स्थित है। ठीक है फ्रेंड, युमथांग घाटी चारों तरफ से हिमालय के पहाड़ों से घिरी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारत रत्न लेने से इनकार कर दिया था? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन टू मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने थे, जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अट्ठावन तक शिक्षा मंत्री के पद पे थे। फिर इन्हें मरणोपरांत उन्नीस सौ बानवे में भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया। ऑप्शन ए है खान अब्दुल गफ्फार खान, इन्हें उन्नीस सौ सतासी में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। ये पहले नॉन सिटीजन थे, पाकिस्तान के सोशल वर्कर थे। ठीक है फ्रेंड, ऑप्शन थर्ड है नेल्सन मंडेला। नेल्सन मंडेला को उन्नीस सौ नब्बे में भारत रत्न दिया गया। ऑप्शन फोर है मदर टेरेसा। मदर टेरेसा को उन्नीस सौ अस्सी में भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नम हवा के पहाड़ों से ऊपर उठने के कारण होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन थर्ड भौगोलिक वर्षा। ऑप्शन ए पारंपरिक वर्षा जो कि मानसून के कारण होती है। ठीक है फ्रेंड, उसे हम पारंपरिक वर्षा कहते हैं। बेमौसम वर्षा जो कि बिना मानसून के होती है। ऑप्शन फोर है चक्रवाती वर्षा, जब कोल्ड और हॉट एयर आपस में मिलती हैं, मतलब गर्म और ठंडी हवाएं आपस में मिलती हैं, तो उसके कारण जो वर्षा होती है उसे हम चक्रवाती वर्षा कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिजैविक का जनक मीन्स फादर ऑफ एंटीबायोटिक किसे कहा जाता है? तो उसका आंसर हमारा option one Selman Waksman. Option two है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, इन्हें फादर ऑफ पेनिसिलिन पेनिसिलिन कहा जाता है। ऑप्शन थर्ड है लुई पाश्चर, इन्हें फादर ऑफ पॉस्चराइजेशन कहा जाता है क्योंकि इन्होंने पॉस्चराइजेशन प्रोसेस की खोज की जिससे कि दूध को स्टोर किया जा सकता है। दूध को 60 डिग्री तक गर्म करने से उसमें जो बैक्टीरिया होते हैं सब खत्म हो जाते हैं और दूध को कुछ समय तक के लिए स्टोर किया जा सकता है। पॉस्चराइजेशन के साथ साथ लुई पाश्चर ने रेबीज के टीके की भी खोज की। ठीक है फ्रेंड, अब ऑप्शन फोर है जोसेफ लिस्टर, इन्होंने मॉडर्न मॉडर्न सर्जरी की खोज की। ठीक है फ्रेंड, मॉडर्न सर्जरी। तो ये तीनों भी आप याद रखिएगा, कोई भी एग्जाम में पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहले आम चुनाव कब हुए थे? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन थर्ड उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से 21 फरवरी 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक पहली बार भारत में आम चुनाव हुआ था। उस समय लोकसभा में कुल चार सौ नवासी सीटें थीं। चार सौ नवासी सीटों में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने तीन सौ चौंसठ सीटें जीती थी और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी भारत के प्रधानमंत्री बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपनिषद का संस्कृत भाषा से फारसी भाषा में अनुवाद करने का श्रेय इनमें से किसे दिया जाता है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन वन दारा शिकोह। दारा शिकोह शाहजहां का सबसे बड़ा पुत्र था। दारा शिकोह सूफीवादी के साथ साथ हिंदूवादी था। दारा शिकोह ने यह कहा था कि वेदांत वेदांत और इस्लाम दोनों एक ही हैं। इस कारण दारा शिकोह को कई लोगों ने धर्म विरोधी भी बताया था। दारा शिकोह ने उपनिषद का बावन उपनिषद का फारसी में अनुवाद किया था, जिसे उसने सीर ए सीर ए अकबर नाम दिया। ठीक है फ्रेंड, इसे भी आप याद रखिए कि दारा शिकोह ने बावन उपनिषद का अनुवाद सीर ए अकबर में किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय हॉकी टीम के कप्तान डैश भारतीय संविधान सभा के सदस्य भी थे। तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन वन जयपाल सिंह मुंडा। जयपाल सिंह मुंडा भारतीय आदिवासियों और झारखंड के झारखंड के एक सर्वोच्च नेता थे। ठीक है फ्रेंड, ये नेता के साथ साथ पत्रकार, संपादक और लेखक भी रहे थे। 1928 में जब ओलंपिक में भारत ने हॉकी में गोल्ड मेडल जीता था तो जयपाल सिंह मुंडा जी भारतीय हॉकी टीम के कप्तान थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई सेडेटियस हार्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो उसका आंसर है हमारा option two Arundhati Roy ji. Next question है, सौर चक्र की औसत अवधि कितनी होती है? सबसे पहले आप ये समझिए कि सौर चक्र होता क्या है। कभी-कभी सूरज में साइंटिस्टों को ब्लैक स्पॉट दिखते हैं, जिन्हें साइंटिस्ट ने सन स्पॉट्स, सन स्पॉट्स, सौर चक्र और सोलर, सोलर कलंक चक्र भी कहा है। ठीक है फ्रेंड, इन सोलर कलंक चक्र की जो लाइफ होती है वो कम से कम नौ साल होती है और ज़्यादा से ज़्यादा चौदह साल। ठीक है फ्रेंड, तो अगर इसका हम एवरेज वैल्यू निकालें तो एवरेज वैल्यू हमारा आ जाएगा ग्यारह साल। तो इसलिए ऑप्शन वन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ग्यारह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संक्षिप्त शब्द हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए भारत के राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रम को निरूपित करता है? तो उसका आंसर हमारा option third, FAME India. Option one Udan scheme सस्ती हवाई यात्रा के लिए एक योजना है। दूसरा है ब्रीथ स्कीम, भारत में एयर पोल्यूशन को कम करने के लिए ये एक नीति आयोग की योजना है। ठीक है फ्रेंड, इन दोनों को भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुंग वंश का संस्थापक कौन था? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन वन पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र सिंह मौर्य सम्राट बृह बृहदत्त का सेनापति था, जिसने बृहदत्त को मारकर शुंग डायनेस्टी, शुंग वंश की स्थापना की। शुंग डायनेस्टी एक सौ पचासी बीसी से पचहत्तर बीसी तक था। शुंग डायनेस्टी का अंतिम सम्राट देव देवभूति था। ठीक है फ्रेंड, देवभूति। शुंग डायनेस्टी के बाद कौन सी डायनेस्टी आई? कनवास। ठीक है फ्रेंड, और कनवास के बाद सकास। ठीक है फ्रेंड, सका डायनेस्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खगोलीय इकाई एयू डैश के बीच की दूरी को निरूपित करता है। तो उसका आंसर है हमारा ऑप्शन वन, पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी को। एयू का फुल फॉर्म होता है एस्ट्रो एस्ट्रोनॉमिकल एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। ठीक है फ्रेंड, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट इक्वल टू होता है 1.5 करोड़ किलोमीटर। ठीक है फ्रेंड, इसको भी आप याद रखिएगा कि एक एयू इक्वल टू होता है डेढ़ करोड़ किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्त सारणी पीरियोडिक टेबल के समूह ग्रुप पंद्रह को डैश नाम से भी जाना जाता है। तो उसका आंसर है हमारा ऑप्शन वन, निक्टोजन समूह। निक्टोजन समूह को हम नाइट्रोजन फैमिली भी कहते हैं। ऑप्शन टू है टेटेरल समूह, इसे हम कार्बन फैमिली कहते हैं जो कि ग्रुप चौदह में आता है। फिर उसके बाद है हेलोजन समूह, इसे हम फ्लोरीन फैमिली भी कहते हैं, ये ग्रुप सत्रह में आता है। उसके बाद है कैल्कोजन समूह से हम ऑक्सीजन फैमिली भी कहते हैं और ये ग्रुप सोलह में आता है। ठीक है फ्रेंड, ये तीनों भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत के पूर्वी तट पर स्थित है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन वन कामराजार बंदरगाह, ये चेन्नई से 24 किलोमीटर दूर है। ठीक है फ्रेंड, और ये भारत के पूर्वी तट पर स्थित है। न्हावा शेवा बंदरगाह नवी मुंबई में स्थित है, नवी मुंबई में। मुरमगांव बंदरगाह गोवा में स्थित है और कोच्चि बंदरगाह केरल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर न्यूक्लियर रिएक्टर में मॉडरेटर क्या भूमिका निभाता है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन फोर, यह विखंडन से मुक्त न्यूट्रॉनों को धीमा कर देता है। मीन्स यह न्यूक्लियर फिजन में जो न्यूट्रॉन जनरेट हो रहे हैं उसकी स्पीड को मॉडरेटर कम कर देता है। मॉडरेटर में हम कौन कौन से मटेरियल का यूज़ करते हैं? मेनली ग्रेफाइट है, ग्रेफाइट, और दूसरा है बेरेलियम। ठीक है फ्रेंड, बेरेलियम। अब न्यूक्लियर रिएक्टर में एज अ कूलेंट शीतलक के लिए हम कौन कौन से मटेरियल का यूज़ करते हैं? मेनली इसमें क्या है, D two O means heavy water, भारी जल, और दूसरा क्या है मर्क्यूरी, तीसरा क्या है नाइट्रोजन। ठीक है फ्रेंड, अब नेक्स्ट है नाभिकीय रिएक्टर में एज अ कंट्रोल, अगर हमको न्यूक्लियर रिएक्शन में रिएक्शन को कंट्रोल करना है तो उसके लिए हम कौन से मटेरियल का यूज़ करेंगे, जिनमें मेनली है बोरॉन और कैडमियम। ठीक है फ्रेंड, न्यूक्लियर रिएक्टर में हम बोरॉन और कैडमियम की रॉड यूज़ करते हैं रिएक्शन को कम करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ग्रह को गैस दानव गैस जाइंट भी कहा जाता है? तो इसका आंसर हमारा ऑप्शन टू बृहस्पति मीन्स जुपिटर। जुपिटर को गैस जाइंट इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके एटमॉस्फेयर में हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन और अमोनिया गैस बहुत मात्रा में उपस्थित है, इसलिए जुपिटर बृहस्पति को गैस जाइंट भी कहा जाता है। शुक्र ग्रह को मॉर्निंग, मॉर्निंग और इवनिंग स्टार कहा जाता है। मंगल ग्रह को रेड प्लेनेट कहा जाता है और बुध ग्रह को, बुध ग्रह का साइज मून से भी छोटा है। बुध ग्रह में कोई एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर नहीं है। ठीक है फ्रेंड, और इसका कोई उपग्रह भी नहीं है।
ये फैक्ट्स आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु ऑक्साइडों को अपचयित मीन्स रिडक्शन करके धातु प्राप्त करने की सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है? मीन्स सबसे फेमस प्रोसेस कौन सा है? तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन फोर, तापन हीटिंग प्रोसेस। हीटिंग प्रोसेस में धातु ऑक्साइड डिकम्पोज होके मेटल और ऑक्सीजन में चेंज हो जाते हैं, ठीक है फ्रेंड, तो इसलिए वहां से मेटल हम प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लू बॉन्ड उन बॉन्ड के लिए प्रयुक्त शब्द है जिनका उपयोग डैश के लिए किया जाता है। तो उसका आंसर हमारा ऑप्शन टू, समुद्र संबंधी पर्यावरणीय परियोजनाओं के लिए, जैसे कि कोस्टल या समुद्री एरिया में इन्वायरमेंट को कंजर्व, कंजर्व और रिस्टोर, रिस्टोर करना, ठीक है फ्रेंड। ब्लू बॉन्ड की हेल्प से कोई भी देश अपने यहाँ का समुद्रिक संसाधन मीन्स रिसोर्सेस को यूज़ करने के लिए किसी भी दूसरे देश या कोई भी कंपनी से इन्वेस्ट, इन्वेस्ट करवा सकता है, ठीक है फ्रेंड। इसमें सबसे पहले है सेशल्स, सेशल द्वीप, जिसने हाल ही में पंद्रह लाख, पंद्रह लाख डॉलर का निवेश प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सिंधु नदी प्रणाली, सिंधु रिवर सिस्टम की इनमें से किस नदी को डॉल्फिन के प्रसिद्ध वास स्थल फेमस हैबिटेट के रूप में जाना जाता है? तो उसका आंसर है हमारा ऑप्शन टू, व्यास नदी। व्यास नदी को विपाशा भी बोलते हैं, Vipasha, not Bipasha, it's Vipasha. Beas नदी हिमाचल प्रदेश में स्थित रोहतांग, रोहतांग पास के नज़दीक ब्यास कुंड से, ब्यास कुंड से निकलती है और यह नदी हिमाचल प्रदेश और पंजाब में बहती है, ठीक है फ्रेंड। ब्यास नदी पर फेमस पोंग रिजर्वायर भी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय व्यापारियों और उद्योगपतियों ने किस वर्ष federation of Indian chamber of commerce and industries FICCI का गठन किया? महात्मा गांधी जी की सलाह पर जीडी बिरला, जीडी बिरला और पुरुषोत्तम दास ठाकुर जी ने 1927 में फिक्की का गठन किया। यह एक ट्रेड, ट्रेड एसोसिएशन है जिसमें के ढाई लाख से भी ज़्यादा कंपनियां हैं। फिक्की का हेड ऑफिस न्यू दिल्ली में स्थित है, न्यू दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारसेक के मापन की एक इकाई है। उसका आंसर है हमारा ऑप्शन फोर, पारसेक। पारसेक लंबाई मापने की एक यूनिट है। एक पारसेक इक्वल टू होता है इकतीस ट्रिलियन किलोमीटर। ठीक है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नितल जीव समूह बेंथोस नामक जीव सामान्यतः कहाँ पाए जाते हैं? तो उसका आंसर है हमारा ऑप्शन फोर, समुद्र तल सी बेड पर।